आज गल हर घर में डाइबटीस का एक मरीज़टों मिल ही जाएगा यह बिमारी बहुत ही तेजी से फैल रही है यह एक बहुत ही गंबीर बिमारी है इस बिमारी में रक्त में गुलकोज का सतल समान्य से अधिक बढ़ जाता है तथा रक्त की कोशिकाए इसका सक्रका उप्योग नहीं कर पाती यदि यह गुलकोज को बड़ा हुआ लेवल खुन में लगातार बना रहे तो श्रीर के अंग परत्रंग का नुकसान पोचाना शुरू कर देता है वैसे आपको बता देती हूँ कि ये बिमारी खुद की गलतियों की वज़े से फैलती है खान पान वर लाइफ स्टाइल की गलत आदित जैसे मधूर एवं भारी भोजन का अधिक सेवन करना चाय दूद आदी में चीनी का ज़्यादा सेवन करना कॉल ड्रिंग एव अन्य सोफ ड्रिंग अधिक पीना शाररिक परिस्रम ना करना अगर हम इन सब चीजों को थोड़ा भी ध्यान रखे तो हम इस खतरनाक बिमारी से बच सकते हैं और बहुत बार तो ये होता है कि लोगों को देर से पता चलता है कि उन्हें डाइबटीस जैसी बिमारी है तो आपको डाइबटीस के कुछ लक्सन बता देती हूँ जिससे ये पता चल जाता है कि डाइबटीस कि सिकायत है बार बार पैसाब लगना प्यास जादा लगना भूख जादा लगना बिना काम करे भी थकान होना शरीर में कहीं गहाँ होने पर जल्दी ठीक ना होना तथा तवचा को बार बार इंफेक्सन होना ये सब डाइबटीस के लक्षन है आज मैं आज आपको बताऊंगी इस बिमारी से बचने के कुछ घरेलू उपाई आप इस बिमारी से घरेलू उपाई से भी बच सकते हैं से करेला जामून दाना मेथी इन सब चीजों का प्रियोग करके आप बच सकते हैं करेला करेला भी डाइबटीस के लिए अतिमहत्तपुरण है इसके लिए करेला का जूस अलकेले या फिर आवले का जूस में मिलाकर सो से 125 मिलिमेटर की मातरा में सुबह शाम भूके पेट ले साथ ही करेली की सबजी बना कर या चूरन के रूप में इसका सेवन करे जामून जामून का फल खाने में जितना स्वादिस्ट और रुचिकार होता है उतना ही सुगर की तकलिफ में लाबधायक होता है इसके लिए जामून की सीजन से जामून के फल खाये जा सकते है तथा सीजन ना होने पर भी जामून की गुठली का चूरन सुबह शाम भूके पेट खाने चाहिए इसे भी डाइबटीस कम होती है दाना मेथी दाना मेथी मदू में बहुत उप्योगी है इसके लिए एक या दो चम्मस दाना मेथी को एक गिलास पानी में रात में भिगो देते हैं सुबह मेथी को चबा चबा कर खा लेते हैं और चबाना इसका मतलब बहुत ही अच्छे से चबा कर सीधा निखलना नहीं है तथा मेथी के पानी को भी पी लेते हैं या फिर मेथी का चूरन या सबजी बनाकर इसका सेवन कर लेते हैं। इन सब चीजों से आप डाइबेटीज जैसे खतरनाक विमारियों से बच सकते हैं। नेक्स्ट नाइन स्प्रिचुल से आचर की रिपोर्ट।